अगर आप इस चैनल पर पहली बार आये तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइक और बटन दबार ना भुलिए यहाँ पर आपको इसी तरह की लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो की सिक्षा से जुड़ी हुए तो लगतर आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी इस वीडियो में हम देखने वाले गुरु घासीदास उनिवर्सेटी से इंपोर्टन नोटिफिकेशन आ गया है बहुत ही इंपोर्टन है क्योंकि यह आपके अब एडिमिशन तो आपे समाप्त हो चुके है तो आफ्लाइन क्लासेस लगाने को लेकर नया नोटिफिकेशन आय उसमें मैंने आपको बताया था तो उसके लिए आप संस्वधित करके नया नोटिफिकेशन आगे वह हम लोग देखने वाले हैं तो सबसे पहले देख लेते पुराना जो नोटिफिकेशन था उसके हिसाब से आफ्लाइन का अक्षाय कपसे लगने वाली थी तो यहाँ पर जो है पीजी इस्तर के जो है इस्टुडेंट उनका आफ्लाइन का अक्षाय लगेगी 14 दिसंबर से जो की दो दिन पहले हो चुका है तो 14 दिसंबर से इनकी यह क्लासेस लगने वाली थी अब जाके यहाँ पर आगे में नया नोटिफिकेशन 15 दिसंबर को जारी हुआ है औ से लोग सोच विचार करके तो यहाँ पर नया इनका यह आया है डिसीजन की देखी अब जो इसनातकोत्तर इस्तर के जितने भी कोशेस यहाँ पर है कक्षाय है वहां की जो आफ्लाइन क्लासेस संचालित की जाएगी तो इसनातकोत्तर पीजी वालों का यहाँ कोई चेंज हुआ है उनकी आफ्लाइन क्लासेस जो 14 दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी है वो चलती रहेगी लेकिन जो यूजी वाले है यूजी के जो जितने भी कोर्सेस है उनके लिए आफ्लाइन क्लासेस प्रारंभ किये जाने की जो प्रक्रिया है वो आगामी आदेस तक उसको चलेगा यूजी वालों का पीजी वालों का आफ्लाइन है तो वो ऐसी ही चलेगा तो दिनांग 4 जनवरी से प्रारंभ होने वाली इसना तक इस्तर के आफ्लाइन कक्छाओं को आगामी आदेस तक प्रारंभ नहीं किया जाएगा तो जितने भी यहाँ पे आफ्लाइन क्लास लगने वाले थे यूजी इस्तर के वो अभी आगामी आदिस तक प्रारंब नहीं किया जाएगा कख्षाय ऑनलाइनी संचालित की जाएगी तो यह सिर्फ यूजी वालों के लिए ऑनलाइन चलेगी पीजी वालों का यहाँ पर आफलाइन स्टार्ट हो चुका है उनकी क्लासे चल रही है और यूजी वालों का यहाँ थागित किया गया है जो चार जनवरी से इनकी आफलाइन क्लासेश लगने वाली थी तो उसे भी अभी टाइम है तो चार जनवरी हो सकता है इसी बीच एक मेटिंग हो जाए और उसमें कोई फैसला लिया जाए लेकिन फिलहाल अब यह आउनलाइन क्लासेश चलती रहेगी आउफलाइन जब भी इसके लिए नया नोटिफिकेशन आएगा मैं अपने चैनल के मादधम से आपको यह जानकारी देते रहूंगा उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए और बेल आइकोन बटन दबाके तो बस इतना ही है नोटिफिकेशन में कि PG वालों की आफलाइन क्लासेश चलती रहेगी और जो UG वालों का है वो आउनलाइन मोड से चल रही है आफलाइन के लिए अभी इनका डिसीजन होना बाकी है क्या डिसीजन लेंगे अब यही बाद में पता चलेगा नए नोटिफ किसन के साथ नए वीडियो में